नमस्कार दोस्तों Rpsc exams YouTube चैनल पे आप सभी का स्वागत है। <clears throat> और दोस्तों अपन पढ़ रहे हैं RPSC सेकंड ग्रेड की साइकोलॉजी, जिसमें अपन अपनी दूसरी यूनिट है वो चल रही है और उसका यह तीसरा वीडियो है। दो वीडियो अभी तक अपलोड किए जा चुके हैं, जिसमें अधिगम के प्रकार और अधिगम की परिभाषाएँ तथा अधिगम के सामान्य अर्थ के बारे में बात की जा चुकी है। अधिगम की विशेषताएँ भी अपन ने पढ़ ली। साथ ही रॉबर्ट गेने का जो अधिगम का सिद्धांत है, अधिगम के जो प्रकार उन्होंने दिए हैं वो भी पढ़ लिए हैं। अब इस वीडियो में बात करेंगे अपन अधिगम के सोपान या चरण। तो अभी तक अगर अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आपको जो RPSC सेकंड ग्रेड का जो जीके का पेपर है, पहला पेपर, वो आपको पूरा ऑनलाइन करने को मिल जाएगा। यानी कि पूरा ऑनलाइन इस पेपर को अपन करवाने वाले हैं और इसी प्रकार से वीडियोस डालते रहेंगे तथा पूरा जो RPSC सेकंड ग्रेड का जीके का पेपर है वो पूरा करवाएँगे। उसमें साइकोलॉजी अपनी चल रही है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को दोस्तों पूरा देखा कीजिए, वरना इसका फ़ायदा नहीं मिलने वाला। और अगर आप ये सोचते हैं कि अभी परीक्षा में समय है तो दोस्तों कभी भी डेट आ सकती है। तैयारी जारी रखिए अपनी और वीडियोज़ को बार बार देखिए, ताकि बार बार देखने से फ़ायदा ये होगा कि आपका मतलब जल्दी ही याद हो जाएगा, यानी कि सुनने से ज़्यादा याद होता है, ये आप सभी जानते हो। बार बार सुनोगे तो आपको याद हो जाएगा, इसलिए बार बार वीडियो को देखा कीजिए। अधिगम के सोपान चरण में जो पहला चरण है वो है अभिप्रेरणा। अभिप्रेरणा सबसे पहला चरण है। दूसरा चरण है विभिन्न अनुक्रियाएं, तीसरा बाधाएं, चौथा पुनर्बलन, पांचवा अनुभवों का संगठन और छठा लक्ष्य। अभिप्रेरणा जो है वो पहला चरण है। दोस्तों ये जो चरण है इनको सीरियल से याद करने की एक ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। ट्रिक दोस्तों ये है कि जैसे RPSC सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम है वो आया और उसकी विज्ञप्ति दोस्तों जारी होते ही अपन क्या हो गए, अभिप्रेरित हो गए। किस चीज़ के लिए? तैयारी करने के लिए अपन लोग अभिप्रेरित हो गए, तो उससे तो हो गया अभिप्रेरणा। तैयारी करने के लिए अपन ने विभिन्न अनुक्रियाएं की, यानी कि कोचिंग वगैरह करना, नई बुक्स खरीदना, उनको पढ़ना, और यूट्यूब पे पढ़ना, है ना। तो ये विभिन्न अनुक्रियाएं हो गई अपनी। उसके बाद अपने को बाधाएं सामने आई, अपने को ये लगने लगा कि यार इतना सिलेबस है, कैसे होगा, क्या होगा, दिमाग में टेंशन होने लगी, कौन सी बुक लेके आए, कहाँ से पढ़ें, हैं, किस सर से पढ़ें, कौन से सर अच्छा पढ़ाते हैं, कौन सी कोचिंग अच्छी, इस प्रकार की बाधाएं अपने आने लगी।
उसके बाद फिर से क्या है, अपने को किसी ने बताया कि ये बुक अच्छी है, ये कोचिंग अच्छी है, यहाँ इस यूट्यूब चैनल पे अच्छा पढ़ाया जाता है, तो अपने को क्या दोस्तों पुनर्बलन मिला फिर से, यानी कि कार्य के दौरान क्या दिया जाता है, पुनर्बलन दिया जाता है। और अभिप्रेरणा जो होती है वो कार्य की स्टार्टिंग में होती है, तो पुनर्बलन कार्य के बीच में दिया जाता है, यानी कि क्रिया की दर को बढ़ा देता है। तो पुनर्बलन मिला अपने को, अब किसने बताया कि ये कोचिंग अच्छी है और इस बुक से पढ़ना चाहिए, ये यूट्यूब चैनल ठीक है, यहाँ से पढ़ना चाहिए, तो इस प्रकार से पुनर्बलन मिला। फिर अपन ने अनुभवों का संगठन किया। अनुभवों का संगठन यानी कि फिर अपने उसको बुक्स को पढ़ना स्टार्ट कर दिया अपने अनुभव के आधार पे कि किस प्रकार से तैयारी अपन ने पहले की थी और अपना सिलेक्शन हुआ नहीं, तो उस प्रकार से तो अपन तैयारी करेंगे नहीं, और उसमें जो कमी रह गई थी उनको दूर करके अब तैयारी करेंगे और सिलेक्शन लेंगे। उसके बाद लास्ट में जो सिलेक्शन लेना वो लक्ष्य हो जाता है। तो इस प्रकार से अधिगम के सोपान या चरणों को याद कर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक। काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों ये अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक। तो पहला कारक है शारीरिक कारक। शारीरिक कारकों में दोस्तों आयु, स्वास्थ्य, भोजन, रूप रंग, थकान आदि कारक आते हैं शारीरिक कारकों में। दूसरा मनोवैज्ञानिक कारक हैं, उनमें बुद्धि, अभिप्रेरणा, अभिवृत्ति और रुचि। अभिप्रेरणा दोस्तों सर्वाधिक प्रभावित करती है अधिगम को। अगर पूछा जाए कि अधिगम को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है, तो दोस्तों अभिप्रेरणा जो है वो अधिगम को सर्वाधिक रूप से प्रभावित करती है। इसके बाद सामाजिक कारकों में शिक्षक से संबंध, पारिवारिक संबंध, मित्रों और समाज से संबंध आपके कैसे हैं, वो भी अधिगम को प्रभावित करते हैं। विद्यालय कारकों की बात की जाए तो कक्षा का वातावरण और विद्यालय की जो स्थिति है, यानी कि विद्यालय घर से दूर है या समीप है, अगर बहुत अधिक दूर है तो जो अधिगम करता है उसे आने जाने में समस्या होगी, वो बहुत कम आएगा विद्यालय में, कम जाएगा विद्यालय में, जिससे अधिगम प्रभावित होगा। अन्य कारकों की बात की जाए तो परिपक्वता आ गया, शिक्षक की संप्रेषण क्षमता, संप्रेषण क्षमता से मतलब है मतलब बोलने की योग्यता, शिक्षण विधियाँ और सीखने का जो समय है वो, तो शिक्षण विधियाँ जो हैं वो बहुत ज़्यादा उपयोगी होती हैं बच्चे को सिखाने के लिए। उचित शिक्षण विधियों का उपयोग किया जाना चाहिए और वह शिक्षक पर ही आधारित होता है, तो ये शिक्षक संबंधी कारक भी आप मान सकते हैं। और कार्य की प्रकृति भी दोस्तों प्रभावित करती है अधिगम को। अगर सरल कार्य है तो अपन जल्दी सीख जाते हैं और जटिल कार्य है तो उसमें अपने को सीखने में समय लगता है। इसके साथ ही दोस्तों कुछ शब्द आए हैं जिनको, जिनका अर्थ मैं आपको बता देता हूँ। जैसे अभिक्षमता का अर्थ होता है जन्मजात योग्यता। अभिक्षमता जो होती है वो जन्मजात योग्यता होती है।
संप्रेषण दोस्तों क्या होता है? संप्रेषण बात कहने का तरीका, यानी कि अपनी बात किस प्रकार से कही जानी चाहिए उसका तरीका ही क्या होता है? संप्रेषण होता है। एक अच्छा शिक्षक बनने के लिए संप्रेषण योग्यता होना आवश्यक है, क्योंकि अगर आप दूसरे को अपनी बात समझा ही नहीं पाओगे तो आप एक अच्छे शिक्षक नहीं बन पाओगे। तो शिक्षक की संप्रेषण क्षमता जो अन्य कारकों में अपन ने पढ़ी है वो इसी पर आधारित है। दूसरा है, आयु बढ़ने पर अधिगम क्षमता घटती है। जैसे जैसे आयु बढ़ती जाएगी अधिगम क्षमता घटती जाएगी। जैसे आयु बढ़ेगी वैसे अधिगम की जो क्षमता है वो घट जाएगी, यानी कि सीखने की क्षमता व्यक्ति में कम हो जाती है अधिगम के सॉरी आयु के बढ़ने के साथ। तो दोस्तों ये थे अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक और अधिगम के सोपान जो इस वीडियो में अपन ने किए। और अगले वीडियो में अपन बात करेंगे जो अधिगम अधिगम के सिद्धांत हैं उनके बारे में। तकरीबन आठ, नौ या दस सिद्धांत हैं जिनको अपन पढ़ेंगे और आसानी से उनमें से सौ परसेंट प्रश्न आएगा और आसानी से आप कर लोगे। ट्रिक्स के साथ उनको करेंगे आसान शब्दों में, बहुत इजी शब्दों में और शॉर्ट में आपको समझाया जाएगा और सभी प्रश्न आप आसानी से कर दोगे, ऐसा मेरा विश्वास है। और दोस्तों इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।